पुए चुट्टी यह खदाम अगर नहीं चुट्टी लख लेंगे कोई दिख़्त आइ कि अगर कि अगर कि अगर अगर कि इसको क्यानम सब्क्राइब मिल्चिट के साथ कर लेंगे जब क्यापिटल बष्टिंग बढ़ेंगे कि स्पेस इतना उचनती खोड़ो कि अबको नहीं मालूम इसको बात में करनें करदें ने वह यसी यह कापिटल कापटल कर दो झाल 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 प्राइस का फॉर्मुला पता है क्या प्राइस का फॉर्मुला क्या बन जाएगा ए-प्राइस के क्या बढ़ा रहा हूँ यह काम करें यह बस आपको यह समझना है कि यह क्या खीज़़् अचिज़ अच्छा ए-प्राइस का फॉल फॉर्म क्या होता है वो कैसे निकाला जाता हूँ आपको पता हो ना चीज़िये पर फिर भी मैं मान के चल रहा हूँ की पता नहीं है कि EPS कैसे निकला जाता है मान लो मैंने आप पो EBIT दिया EBIT का फुल फॉर्म क्या लगता है क्या होना चाहिए अरनी बिफोर इंट्रेश्ट ऑन टैक्स हम जो भी प्रोडक्शन करते बेचते हैं सेल्स में से माइनस कर दोगे वैरिवल कॉष्ट उसमें से क्या माइनस कर दोगे फिक्स कॉष्ट जो भी आएगा उसका नाम क्या रहेगा डैप्रिशिशन भी माइनस कर दिया कि भगाउन में आए भी पी इनस से माइनस कर दिया वैरिवल कॉष्ट में से क्या मैनस कर दिया कि इसमें से मैंन से रोडिया डैप्रिश शच जो आहएगा उसका नाम क्या रहेगा इंट्रेश्ट नहीं किया इंट्रेस्ट माइनस नहीं किया अब बोलो इभी आइटी वही तो इभी आइटी ना या पी बी आइटी एक ही बात तो पी बीटी फिर ठीक है इस में से माइनस क्या करोंगे इंट्रेस्ट तो याएगा प्रॉफिट विफोर टेक्स या अर्निंग फिफोर टेक्स एक ही बात है माइनस क्या करोंगे टेक्स तो जो आएगा उसका नाम रहेगा अर्निंग आफ्टर टेक्स मुझे एपीएस निकालना एपीएस अर्निंग पर शेर और मेरे फर्म में प्रफ्रेंशेयर भी है मुझे निकालना, earning per share किस के लिए निकाला जाता है, और friend shareholder के लिए के equity shareholder की दोनों के लिए EPS दोनों के लिए निकाला जाता है ना, क्या हो गए आपको, EPS हाँ एडवांस एकॉन में पढ़ा होगा अच्छा एकाउंटिंग इस्टेंडेट 20 में पढ़ा होगा चलो कोई बात नहीं फाउंडेशन में पढ़ा होगा है एपीएस कैसे निकाला जाता है अर्निंग पर शियर अर्निंग डिवाइड़ बाइब नंबर अप शियर्स तो क्या जाएगा करते हैं तो नंबर अप शियर्स आता है की नहीं आता कॉमन सेंस लगा लो अगर है तो माइनस प्रफ्रेंश डिविड़े यह जो अरुनी है उसमें सबसे पहले पैसे किसको दिये जाएगी प्रफ्रेंश यह रोल्डर को बहुत सारे तरीके बहुत सारे शेट्र से लिक्विडिशन अब यह मत बोलना लिक्विडिशन भी नहीं पड़ा इस एक अरुनीक्स किसके लिए अब एक विडियो अब कि किसे करोगे नंबर ओप इक विडिशन अच्छा हुआ यह स्टेट्मेंट मैंने लिखवा दिया मैंने लिखवाने वाला था कि पता होगा तो जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा ईपीएस कि कि अच्छी अचछी कर रहेएं कि आप कि म मस्य आप हैंची कि अच्छी कर्या सबस्क्राइए कि रिए विएड कि अब चलो समझें क्या चैप्टर हम पढ़ने जाए वेटेस पास से दस्टम बढ़ने वेखोगे एक्जाम्प नमबर कि यह कंपनी है ऐसे बनाओ जैसे मैं बना रहा हूं तभी याद रहे ख़़गा हाँ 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 एक लाक श्यार्स दस के एक बोलो कितना रुपए हो गया है दस लाख ठीक इसके अलावा कमाया भी था आपने रिजर्वेंस लपस ये कमाया करीब दो लाख रुपए आपके पास रखा था इसके अलावा 12% डिवेंचर्स भी थे और ये करीब है तीन लाख रुपए तो टोटल मिलाकर अभी कैपिटल इंप्लॉइट कितना है 15 लाख रुपए और कमपनी ने इन पैसो को इनवेस्ट किया है इनवेस्टमेंट कितना रुपए किया है 15 लाख इसी प्रोजेक्ट में लगाया हूँ ठीक है और उससे कितना कमा रहे हो तो वो मैं बता देता हूँ और करीब करीब हम 4,50,000 रुपए कमा रहे हैं और टेक्स का रेट ले लेते हैं 30 मुश्ट यह सिच्वेशन कब की है अभी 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 एक कमपनी है जिन्होंने पैसो पैसो का अरेंजमेंट इस तरह से किया था उसको प्रोजेक्ट में लगाया था और प्रोजेक्ट में लगा कर साड़े चार लाक रुपए कमा रहे हैं अब हमारा यह टार्गेट है यार क्योंकि क्लासेस यहां रोम छोटा सा है बड़ा करना चाहता हूं अभी कितना लोग रुपए लगा चुके सर मैंने 15 लाक रुपए लगा दिया है और साल भर में 4.5 लाक के कमें हूं अब मैं इसको एक्सपांशन में जा रहा हूं कुछ बड़ा किया चाहे और पैसे चाहिए और सब कितनों रुपए चाहिए और करीब करीब हम लोगों को पाच लाक रुपए और चाहिए पांट पैसो का अरेंजमेंट कहां से किया चाहिए मेरे पास ऑक्शन है या तो डिबैंचर इश्यू कर सकता हूं या एक्वटी इश्यू कर सकता है या प्रफरेंश्यू कर सकता हूं क्या लग रहा है 5 लाक नहीं और ज़्यादा करते हैं इतने से में काम नहीं चलेगा दस लाग रुपए और चाहिए बताओ पैसो का अर्रेंजमेंट कहां से कि हाँ मैं कुछ बता देता हूं जात अच्छा हाँ सार ये गलत बात है ना बताओ नहीं पहला अल्टरनेटिव फश्ट लिखते जाना मेरे साथ सर्थ कि एक लाग एक टेशियर इस्यू करूंगा कि इतने के सबसे असके सबसे इंपल है और सब्सक्राइब यह 10 लाग का करोगी क्या इस 10 लाग को भी मैं इसी प्रोजेक्ट में लगाने वाला इधर से आपका लाइन नहीं जाएगा इधर से खिस ले न दस लाग को भी इसी प्रोजेक्ट में लगाने वाले हो कमाई साड़े चार लाग होगी कि जएदा होगी कुछ मुझे estimation चाहिए कि कितना कमा सकता हूं और 10 लाक लगा के अभी कितना कमा रहा हूं 15 लाक 15 लाक पर 15 लाक लगा कर कितना कमा रहा हूं 4.5 मेरा कहना कि 10 लाक और लगाता हूं तो टोटल कमा है 4.5 लाक रही कि बढ़ जाएगे बढ़ ही कितनी हो जाएगे on an average ऐसा कुछ करेंगे ना पर सवाल वो नहीं है वो तो कमाएंगे सवाल है पैसा कहां से उठाना एक अल्टरनेटिव है एक लाग एक कुटी शेयर इश्यू करते है कितने के सबसे दस के सबसे यह भी अच्छा है लेकिन जो कमाएंगे ना अभी तक यह खुछ थे बाट रहा थे जो भी बचता था यह लोग बाट लेते थे अब यह भी आ गया है तो अब number of shares को total कितने हो जाएगे दो लाग वो देखेंगे second alternate पचास अजार equity shares कितना हो गया पचास अजार equity shares दस के एक पाच लाग and for remaining 15% debenture मतलब पाच लाग रुपिया का shares ले लो पाच लाग रुपए के debentures रुपीस फ़्विपेंटर रुपीस थाथड़ा है 15% debenture and रुपीस थाथ़ादर रुपीस थाथण 13% share capital पाच और पाच दस लाग होगे अब बताओ कौन से अच्छा हमारे पास तीन अल्टरनेट्टिव है या तो पैसे यहां से ले या तो यहां से ले या तो यहां से ले मतलब है एक वड़ी वाले कुछ नहीं बोलते है एक वड़ी वाले बोलते भी यह जितना बचेगा उसमें मुझको शेर दे देना इस जो भी प्रॉफिट कमाऊगे लाश्ट में उस पर हमको शेर चाहिए एपिएस टारगेट यह है कि हमको एपिएस निकालना और इस जिसमें एपिएस ज्यादा होगा वह प्रोजेक्ट हम वह उससे हम फंडिंग करेंगे बस्टारगेट एक है टारगेट सिंपल है हमको एपिएस निकालना है हमारे पास कितने अल्टरनेटिव है एक दो ती और फ्यूचर में कमाई कितने की हो सकती है थाड़े चार तो सबसे पहले हमको निकालना पड़ेगा एस्टिमेटेड इबी आईटी अच्छे एक बाँ बताओं प्रहले एस्टिमेटेड इबी आईटी निकालो फिर बोल वार्किंग रोट तंबर वन करोगे लिख लो वीच अल्टरनेटिव इस दा बैस्ट कौन सा अच्छा है विच अल्टरनेटिव दावेश्ट हो सकता है वो मुझे कैसे वाल हो सबसे पहले लिखोगे मैं समझाते जा रहा हूँ वर्किंग नूट नंबर वन कैलकुलेशन ऑप एस्टिमेटेड इबी आईटी इस ओप्षिन में एस्टिमेटेड इबी आईटी अलग आएगा इस ओप्षिन में और इसमें अलग है ठीक है तो लिखोगे वर्किंग एलगोलीशन ओफ एस ऐसा कौन सा टॉपीक है अगाउट का जो अब पढ़ चुक्यों में इसी से कॉश्च लिख्वाएट इनटी एस वह आज कुछ कि अमल गमिशन एक्ष्टरनल होता न है कि मुझे काउंटिंग से मतलब यहां जा रहे हैं सुन लो धियान से हम यह जा रहे कि इस प्रोजेक्ट में और अगर हम 10 लाख रुपय लगा दे तो कितना कमाएंगे तो क्या एक्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट पता है 15 लाख तो पर्षेंटेज निकल सकता है क्या पहले निकालेंगे पर्षेंटेज वैसे यूनिट्री मेथट से भी हो सकता है है ना पर नहीं कर रहा है हम पहले एक यल कोलेशन ऑ फैले पर्षेंटेज निकाल रहा है पर्षेंटेज का नाम बोलो रिटान आंगे रिटन ऑन क्यापिटल एम्प्लॉइट रिप्षेंट एक ही होता है यह साड़े च्यानलाग रुपे किस पे कमा रहे हो बस पताओ 15 लाग पे कौन सा वाला यह वाला कि यह वाला एक ही है अब यह एक ही है और इस चैप्टर में एक ही रहेगा आपके अमल गमिशन में जब पढ़ोगे उसमें अब यह वाला कि यह वाला कि यह लिखो अब जाद अच्छा सब तो कैपिटल इंप्टोई कैलकुलेशन ओफ रिटन ओन कैपिटल इंप तो एकजिस्टिंग कैपिटल इंप्टोईट कितने का है 15 लाक और अभी बिए टी कितना है कितना 4 लाक 50 लाक तो परशेंटेज निकल सकता है रिटन ओन कैपिटल इंप्टोईट फॉर्मूला को यह बताएगा या फॉर्मूले के बिना भी हो सकता है फॉर्मूले के बिना भी हो सकता है इप याइटी कितना कमा रहे हो साड़े चार लाक डिवाइड बाइ capital employed into hundred percentage निकल चार लाग पच्छास जार divided by 15 लाग into hundred तो कितना परशन आगए 30 परशन अब capital employed आपके पास 15 लाग नहीं रहा बताओ कितना हो गया इसको बलेंगे total capital पंद्रा लाग तो पहले से था प्लस पंद्रा लाग तो पहले से था में वाला पंद्रा तो लगा चुके और दस तो टोटल कितना हो जाएगा पच्छिस पच्छिस लाग पे भी हम मान की चल रहे है कि उतना ही कमाएंगे 30 परशन तो बताओ एस्टीमेट्र यह टोटल कैपिटल इंप्लोई में यहां सीधा-सीधा निकाल रहा हूं एस्टीमेट्र इबीएटी निकल रहे है कि इतना आ गया है साथ लाख अच्छा से ठीक आफ टोटल कैपिटल इंप्लोईड अलग से लिख सकते थे बाकि मैं सीधा-सीधा लाख अगर इस अल्टरनेटिव में जाता हूं तो इबीएटी कितना आएगा साड़े साथ लाख लेकिन इसमें जाता हूं तो बस मैं वही तो पूछ रहा हूं कि सोच समझके बोलना साड़े साथ लाख रुपए अगर यहां से फंडिंग करता हूं तो भी साड़े साथ भाई आप एक बाह बताओ आप गुड्स बेशते हों किसी को यह मैं बेच रहा हूं तो जिसको बेच रहा हूं पूछता कि पैसे कहां से लिए थे उदार वह नहीं बुझे कितने कितना आएगा साड़े साथ तो अब सुन हम EPS निकालने की कोशिश करेंगे सुनना ध्यान से कैसे निकालोगे अल्टरनेटिव वान टू थ्री ऐसे कॉलम बना लेगे वान टू थ्री और स्टार्ट कहां से करेंगे काम करते हैं लिखते हैं कैलकुलेशन ओप EPS अर्णिंग पर्शन हाँ हां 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 एक्सेप्शन में एक आद दो कुश्चन आएगा जिसमें कहेंगा कि नहीं नया वाले जो पैसा ना उससे दो परशन जादा कम कि कि इतने अल्टरनेटिव हमरे पास तीन वान दू कि इतने अल्टरनेटिव कहां से निकाला वर्किंग नोट नमबर वन पताओ कितना निकाला था तातलाग पचास चाहे आप पैसो का अर्रेंजमेंट कहीं से भी केचिए आप सात लाग पचासर कमाओगे इसमें से माइनस क्या करोगे इंट्रेस्ट तोच समझकर जवाब देना ये वाला इंट्रेस्ट माइनस होगा कि नहीं इसमें तो मुझे कुछ समझा नहीं ये तो सब में होगा ये तो भई पहले से उठा के रखियो आपने तो सब फिर कैसे करोगे यहां मैं ओल्ड करके लिख देता हूं ओल्ड डिवेंच कितना बट्रेंट किसका निकालोगे सब सबस्क्राइब निक्त कि यूर्ड कि कौन सा वाले में आएगा? इसमें नहीं आएगा? इसमें भी आएगा? फर्स्ट में नहीं आएगा? जेकेंड में आएगा? पाँच लाग का पंदरा प्रोचंट कितना है? 75,000 और सेकंड वाले में कितना हैगा? 75,000 तो अब जुआएगा उसका नाम बलो एबीटी 7,14,000 रुपए 6,00, 39,000 और 6,30,000 अभी क्या मैनस करूँ के टेक्स? टेक्स करेट कितना है? 30 बर्शन? 2,142,000 191 700 191,700 अब जुआएगा उसका नाम रहेगा? अर्निंग अप्र टेक्स अब जुआएगा उसका अब जुआएगा उसका अब इसमें से माइनस और किसको पैसे देना बाकि रहेगा है? मतलब माइनस करो के पहले से था कि कोई अब आजाएगा अब आजाएगा अर्निंग्स अगर इसमें लिखा रहता एक बात इंपोर्टन है कि रिजर्व में भी ट्रांसफर करना है जितना अर्निंग है उसका बीस पर्शन रिजर्व में ट्रांसफर करना अगर ये सब्द लिखा रहता कितना परसेंट माइनस करतें इसमें से रिज में जबेंगे क्ट रहे तो 20 अगर को ट्रोश्यन में जब तसा लिखा टो नहीं कि 20 इस रिजीर्व में भी ट्रांसफर कीजिए पipping की वस्पे requests कितना कमाया कितना यह निकाल रहे हैं मतलब एक लाइन लिख देगा 20% ट्रांसफर लगा दिये 20% ट्रांसफर तोड़े से में एक बात और पूछू कि अगर कोशन में यह लेकर रहा है कि यह एकविटी शेरोल्डर को हमने दो लाक रुपिया डिविडेंट भी दिया मैनस होता कि नहीं होता हम क्याल है हम कमा कितना रहे हो रिकाल रहे ना वही ऐसी कोशन पूछूंगा टेस्ट वेश्ट में ना सहीं में इस टॉपिक में सबसे ज़्यादा बच्चों को दो ही जगा दिक्कत होगी एक तो estimated EBIT निकालते नहीं बनेगा दूसरा number of shares लिखते नहीं बनेगा कि number of shares कितने नहीं बनेगा मैं जानता हूँ अच्छे से अभी देख लेना आगे इसलिए बिल्कुल ध्यान से करना divided by क्या करोगे number of shares number of shares पह जाते हैं पहले से number of shares कितने थे एक लाग और नए shares एक लाग तो एक और एक कितना हो गया है दो यहां जाएगा दो लाग फिर पिर लाग फिर एक लाग अब निकल जाएगा EPS 2.50 ले लूँ कि देड़ लाग है ना कि दू पॉइंट नाइन एक ट्री पॉइंट है अब प्राइज जर्निंग रेश्यो होता तो इसमें इंटू कर देते प्राइज जर्निंग रेश्यो का पर अब भी नहीं दिया तो हमको यहें करना पड़ेगा कौन सा अच्छा है EPS किसमें ज्यादा है थर्ड वाले तो कौन सा वाला एक्सिप्ट करोगे थर्ड रस खतम चैप्टर ही खतम हो गया हमारे पांच मुझे क्लास लेरे के बाद अभी मैं आपके सामने खड़ा हूं क्या बात कर रहे हूं और वह बच्चे सोचो जो सुबह 5 बजे यहां आकर फिर 9 बजे यहां से जाकर ऑफिस गया है और ITR चल रहा है तो 10 बजे 11 बजे से पहले ऑफिस से आनी सकता तो पांच बजो प्जो प्जो जो से प्लास लेट रहे है इलना पढ़डा एसा बोल रहे है अपना इस्ट्रेगल बता है अभी ना आपका नंबर बस यह चैप्टर यार अब टेंशन वाली बात नहीं है कि यार क्या है और कुछ होगा कि और कुछ इस्पेशन नहीं बस यही काम करते जाने ठीक है चलो तो बुक ओपन तीधा में बुक पे आरा और कोश्चन नंबर वन पी आजातों सबसे कोश्चन नंबर वाल ज्यान से करना पड़ेगा कर दो पड़े कोश्चन को बनाना आपको है है ना अ कंपनी अर्ण्स अ प्रॉपिट कितना तीन लाग पर रहना आप्टर मिटिंग इट्स इंट्रेस्ट लाइबरिटी एक लाग बीस जार और ट्वेले बर्टेंड बेंच्व यह जो तीन लाख रुपए दिया है यह क्या चीज़ दिया है क्या चीज़ है एबिटी बोलो चारवीस ना यार हमको इबिएटी से मतलब है हमारा स्टेट्मेंट कभी भी इबिएटी से स्टाट होगा टेक्स गरेट है पचास परशन नमबर अब शेर्स अभी कितने है यार दस रुपए का इक असी जार शेर्स है और रिटर्न रर्निंग कितना है बारा लग कंपनी जो है वो एक्सपांसन करना चाहती है और उसके लिए कितने पैसों की ज़रूरत है चार लाग और यह अनुमान है कि कंपनी विल बी एबल टू अचीव दा सेम रिटर्न ओन इन्वेस्टमेंट एस एट प्रिजेंट मतलब आ लिए जो आप पूछ रहे और जो पैसों की ज़रूरत है या तो आप डेट है ले सकते हूँ कितने परशन पर या तो शियर इशिव कर सकते हूँ कैसे एट पार है पार मतलब शियर का प्राइस के तना हैWDHS Southend आपको क्या निकालना है EPS अगर पैसो का arrangement कहां से हो रहा है या तो पैसो का arrangement कहां से हो रहा है एक पर इस अब फिर आप इसके बाद advice कीजिए कि कहां से funding किया जाए पहला काम क्या होगा पहला working note हम बनाएंगे जिसमें हम estimated ABIT निकालेंगे दस नंबर का question आएगा मुझे पूरे 10 नंबर चाहिए working note number one और आपका तो इस attempt में निकालना मस्ट है किसी भी हालत में आपका attempt निकलना चाहिए यूँक्क फम में नहीं पढ़ाने बला हूँ आखे एलकुल इससे लाओ इस्टिमेटेट इबी आइटी अब पिछली बैच के बच्चे ना बात करती हुए पढ़ती थे क्या एक्जिस्टिंग इबी आइटी बता सकते हैं आप लोग चार लाख बीस लिख ले ना कहां से आजागा तर तीन लाख रुपए था इबी टी और बैक कैलकुलेशन में उपर क्या कर दिये इंट्रेस्ट तो टूटल कितना हो गया हमारी बास चार लाख बीस जा और इसके अलावा हमको चाहिए एक्जिस्टिंग क्यापिटल इंप्लोएट कैसे निकाले भाई अच्छा आट लाख का हो गया हमारा एक्वड़ी और बारा बारा लाग का हो गया रिटेन अनिंग्स तो टूटल कितना हो गया 20 लग तो रिटेन अन कापिटल इंप्लोएट निकल सकता है क्या रिटन अन कापिटल इंप्लोएट कितना कमा रहा हम चार लाग वीस जार इतने पर इस लाग पर into 100% is किस परचंट एस्टीमेट इडी बी-ाइटी निकल लेते हैं पहले से कितना पैसा लगा हुआ अल्रडी बीस लाक और कितना लगा रहा हूं चार लाक और उस पे कितना कमाओ के 21 पर्षेंट तोटल कितना पाच लाक चाल पिसे अभी लिखोगे कैलकुलेशन ओप एपिस कितने कॉलम आएगे दो ना यार एक डेट का और एक विदीट पाच मिनट है आपके अब वही तो में अब उधर चल रहे तुससर स्टार्ट कैसे करेंगे कैलकुलेशन ओप एप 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 आप्शन नंबर वन में जाएगा डेट और ऑप्शन नंबर टू में या एक विदी हाँ पूरा या तो डेट या तो एक विदी अच्छा पूर्वी अगर यह नहीं होता तो अच्छा पूर्वी अगर यह नहीं तो ना इफ़ानबाट या अफ़ानवाट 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 अगरशन अच्छा इंच्छा एप इस निकल कर बताओंगे कुछ बच्चे यहां इस कोश्ण कि इतने गौर से देखते हैं कि भूल जाते हैं कि हमारे सामने बुक है करके अब बुक से भी उदर देखना अच्छा रहा है अब दीरे दीरे बुक से देखने की आदत खतम हो जाएगी पेपर आएगा ना समझ मरी है क्या दिया है भुक में भी देखा करो आगया अंसर जड़ा बताना EPS कितना है 1.60 टू पॉइंट वान तो चलो पूल किये आप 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 वे कर वे कर दो कि वह एक है। यह वैला अंसर कितना रहा तोंट 1.4 or 2.4 you want that it will be 2.1 2.1 why could you yeah okay yeah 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 कि वह तो ठीक है कि वह तो तो ठीक है कि चले जी आगे भाई देखो कोश्चन ना बड़े प्यार से करो जैट को डैट ही पहले लिखो और एकवटी को एकवटी ही पहले कि चलो आजाते हैं कोश्चन नमबर टू अभी मेरा मूट थोड़ा सा ठीक है सिक्वेंस में कर रहा है कोश्चन नमबर टू फिर मैं क्या इदर इदर पहुंच जाता हो कभी है कभी है कभी वह वह वाला कॉश्च कुछ ऐसा विसेर्स कोश्चन लग रहा है कि एवी एडी दिया साड़े चार लाग कोई तो नहीं निकाला था सायथ एग्जाम में आया था दिसंबर 2020 में तास नमबर वोश्चन तो यह वी चार लाग में आचा कि बागी तो कुछ भी मुझे ऐसा है हाँ चीड़ी बाज़ारी किस में पास करवाने वाले कोश्चन नहीं है कर दो कर दो कर दो कर दो कि यह वाला गरते कोश्चन नमबर फोर पी अभी रोक रहा है कोश्चन नमबर फोर पॉश्चन नमब फोर पी टाइम पास कोश्चन है कुछ अच्छा रमाकेदार हो जाए तो मज़ें कर दो कर दो कर दो कोई बात नहीं कोश्चन गलत है नहीं होने माला आपको देखते ही बोलना चाहिए कि यूँ नहीं हो गया देखो सेलिंग प्रैस कितना 40 वैरेबल कोश्च कितना 40 वैरेबल कोश्चन तो उदर यूड़ गया नीचे कहां से आओ तो यह वैरेबल कोश्च में कुछ और होगा मैं बता दूंगा वैरेबल कोश्च अ में 2022 कम कि आख कोई बार ने था यह वाला करते कि यूठ्धदे पहले नुभाव है अ रिकर जिहली ओंगव मुझेंख में फाइप कोश्च अबपाइव कि वाइल इमिटेट को रिक्वायर है कितना पचास लाग किसके लिए इसका मतलब क्या समझ रहा है मतलब एक्जिस्टिंग कुछ नहीं हो ना डेट ना एक्विटी कुछ नहीं पहले वाला से को लेन देना तो एस्टीमेटेट इबेटी निकाल कर देगा फिर हो हमको पता कैसे लगेगा कि लिए इस प्रोजेक्ट एक्स्पेक्टेड सब्द लिखा हुआ है ठीक है कमाईगे इबी एटी कितना दस लाक हां वैसे अब कोई काम का तो बच्चा नहीं हो हमका एस्टीमेटेट इबी एटी चाहिए निकल कर दे दिया तो पैसो का कंपनी को कंसीडर करना अब्जेक्टिव क्या रहेगा एपीएस क्या होना चाहिए मैक्सिमा ठीक है तो अल्टरनेटिव है राइजिंग डेट 5 लैक और 20 लैक और दे बैलेंस इन इच केस वाइश्वीं एक विटी इस बस यह लाइन का मतलब समझा हुआ है यहां से यहां पाशलाग डेट तो 45 लैक एक विट लाग डेट तो 30 लाग एक विटी कंपनी का जो शेर अभी कितने का विक रहा है 300 मतलब ने शेर्स कितने वे इस्यों होगा आज जनरली किस पर इस्यों होता है मार्केट प्राइस अगर बोलेगा कुछ और तो बात दूसरी नहीं तो मार्केट प्राइस पर इस्यों होता है लेकिन बोले 250 हो जाएगा कब अगर 20 लाग से ज्यादा बॉर हो इस लाग से कौन से अल्टरनेटिव में ज्यादा बॉर हो रहा है वह आपको पता है और कितना रेट है 12 परशंट कितने रुपए तक पाच लाग 10 परशंट ओवर पाच लाग निकाल लेंगे इंट्रेस्ट का इमाउंट पाच लाग रुपए तक कितना परशंट 12 परशंट पाच लाग से उपर बॉरूंग करोगे तो कितना दस परशंट टैक्स का रेट कितना है 25 परशंट बताए कौन सच अच्छा है पाच नंबर का पोश्चन नववंबर 2008 काम कैसे करें कैलकुलेशन ओफ एपिएस क्या एस्टिमेटेड इबीटी निकालना है नहीं निकाल कर दिया हुआ है चलो अभी काम आचाहेगा कितना अल्टरेनेटिव है हमारे पस तो एपिएस कि यहां लिख लेता हूं अपने लिए लिख रहा हूं कि यार मुझे ज़्यादा दिकप नहीं होनी चाहिए कि पहले में डेट कितना था भाई पाच लाक तो यह कितना जाएगा कि यहां डेट कितना था कि टिस लग अभी यहां क्या आएगा अपने अच्टी में टेट कि वर्किंग दूट कुछ नहीं है कि ना अधुट और यहां भी कितना आएगा तस लग कि माइनस के अगर होगे इंट्रेस्ट तोच समझ के जवाब देना पहले तो पाच लग कही है तो कि ये पांच लाग कर ये अ कित नाले लें लेते तो सच तो यहां कितना चाहगा साथ है है दूसरे का बताऊं गाने ग्रुम अरा मसें तो आजा घ्लाक तक बारह और पाच बाच लाक की उपटा हगता साथ कैसे निकाल रहा है पांच लाख का बारा पर्षेंड और प्लस पंद्रा लाख का प्लस पर्षेंड तो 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 यहां जो आएगा उसका नाम क्या रहेगा कि बीटी कि आतलाख नब्डे जार अभी क्या माइनस हो का टेक्स और टेक्स करेड कितना है अच्छी तू लेक थरड़ी फाइब थाउचन्ड वन नाइन से वन फाइग डबल जीरो अच्छी लगता है इसी की जरूरत है बताओ अविर्निंग आफ्टे टेक्स साथ लाग पाच हजार divided by क्या करोगे मैंने पहले बोला था कि यहां दिक्कत होती है बच्चों को एकवडी कितने का है पैतालिस लाख divided by तीन सो रुपए और दूसरे अल्टरनेट्व में कितना ही का एकवडी है तीस लाख divided by तोसो पचास ते नमबर उप शेर्स निकल जाएक बोलो कितना कितना आ रहा है पंद्रह अजार और बाराज जितने की एकवडी चाहिए उसने बोला कि तीन सो रुपए के सबसे इश्योग तो यहां कि आ जाएगा एप्स पोटी से वन पॉंसल्टरी अच्छा है पॉंसल्टरी अच्छा है पॉंसल्टरी अच्छा है तो बताए क्यों नहीं पहले मुझे बताओ 200 क्यों लिया था आप लोगों ने नहीं अगर देखो यार सब तो आपके सामने डेट 20 लाग रुपिया है और बोला कि 20 लाग से उपर जाएगा तो बोलो number of shares फिर से कुछ बच्चे क्या होते है कि लोगों की copy में cut-peet हो जाए उसके बाद बताते हैं ताकि 59.25 मैं आपकी बात नहीं कहाँ कुछ बच्चे के बात है सब की copy में cut होना चाहिए उसके बात नहीं जानवार होगे ना कौन सा अच्छा है अब सेकंड अच्छा वेरिबल कॉष्ट मिल गाएगी उसका कितना वह यह कुश्चन में कुश्चन बग फोर में चेंज कर लेना यहां वेरिबल कॉष्ट चालिस नहीं है वेरिबल कॉष्ट भीस है तो आपको देखते ही समझ में आ जाना चाहिए था चालिस है कि अब यह कोश्चन मैं भी नहीं करवा रहा हूं अच्छा है वैसी वाला दो कॉष्चन सिंबल सिक्स भी है या रिजन सी कॉष्ट कि अब यह कोश्चन नंबर एट आप करके बता रहा है चैलेंज वाला कॉष्ट फुस्य पढ़ें खुस्य कर रहा है टिक मैं आपको टाइम दे रहा हूं साथ नंबर का कोश्चन अब कितने मिनट का टाइम ताथ इंटू 1.8 वारा मिनट का टाइम है अपके अच पहला अंसर पहला अल्टरनेटिव में आरा 15.8 थीक है मैं समझ गहां अठाव दसमलो एक तीन लो साथा अल्टरनेटिव वान टू थ्री यह अंसर है मेरे तीसरे वाले पर अब्जेक्शन आ गया यह आरा 16 पॉइंट ओड़े यह आगे पहले खुद कर लें कि सब्सक्राइब आप लोगों चाहिए अनसर आप अनसर इस अनसर इस डाव पुर। यहाई भुछ कि अर्व जुछ में अर्व है नहीं वट जा प्ट यहाँ व अ यह गलाथ है तो जो इस question में problem कहां होई होगी एक तो interest के calculation में हो सकता था अच्छा इंट्रेस्ट के calculation में करोड़ी होई है बच्चा लिए वो तो second year का पूछी देखा हम सेकंड वाला अल्टरनेटियों का बचेगे है अच्छा इस question में इस्टेप मार्किंग की उम्मिद कर रहे हैं capital विश्टिंग हो तो बहुत है में इस्टेप मार्किंग हर सब्जेक्ट में है सब्सक्राइब फॉइंट के बाद दोड़ीट अपको लिखना है अच्छा है अच्छा इतना लिखकर आते हो आप और यह नहीं लिखते हो कि कौन सा अच्छा है तो वह भी गलत है इट मींज आप पेपर जो चेकर उसको बोल रहा कि आप खुदी लिख लेना आपको लिखना पड़े है अच्छा लिखना क्या है यह बोलता है अच्छा कौन साथ कौन कौन अच्छी लास का लाश्ट पॉश्च्ट पॉश्च्ट है यह साथ में बनाएंगे नहीं बना पाऊंगे कि अच्छ अच्छ के लाश्ट पॉश्चिन करते लाश्ट पॉश्च्ट नम पफॉश्च्ट मार्ज दोएजर बाविस अगिवन as follows इस बार EBIT से हम start नहीं कर सकते क्योंकि उसने हमको sales से दिया selling price दिया 40 variable cost है 20 fixed cost है 10 लाक और number of units है 1 लाक ठीक है अगर sales में से variable cost और fixed cost minus कर दे तो क्या आएगा नहीं variable भी minus कर दे और fix भी minus कर दे तो क्या जाएगा EBIT fixed cost का मतलब क्या होता है fix operating cost इसमें इंट्रेस्ट fix होता है कि variable होता है fix इसमें इंट्रेस्ट जुड़ा है क्या पूरे finance में जब तक बोला ना जाए fix cost का मतलब fix operating cost के लाएग इंट्रेस्ट कभी भी नहीं जुड़ा होगा ठीक है तो अगर variable और fix minus करूंगा तो क्या आएगा EBIT इंट्रेस्ट्रेस्टर दे रखा है पहले का मतलब 31 मार्ज 2022 को एकवटी शेयर क्यापिटल रिजर्व है और करेंट लाइबरेटी को कहां एट किया उसने क्यापिटल इस्ट्रक्शर में राज लिमिटिट ने डिसाइट किया है कि आप expansion करोगे और कितने रुपए की जरूरत है आपको 20 लाक और इसकी वजह से जो आउटपूट है वो कितने परसंट से बढ़ जाएगा 50 परसंट तो नमबर उप यूनिट्स कितना हो जाएगा टूटल अभी एक लाक यूनिट्स है नॉर्मल क्यापसिटी में कितना हो जाएगा देड़ लाक और नमबर उप यूनिट्स के बढ़ने से फिक्स कॉस्ट बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है फिक्स कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगा कितने हैं पांच लाक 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 और नमबर उप मतलब वेलेबल कॉस्ट अभी कितना है 20 उसको 15% से कम कर देना पर उनिट 17 जो एडिशनल आउटपूट है इसको बेच होगे किस पर एग्जिश्टिंग सेलिंग प्राइस ठीक है यह लिखा है विदाउट एडिशनल आउटपूट एडिश्टिंग सेलिंग प्राइज विदाउट एडिवर्स इंपेक्ट उन्द मार्केट यार वैसे एक लाग उनिट्स है अगर आप नंबर ओप उनिट्स एक्सिस प्रोडक्शन कर रहे हो बेच रहे हो तो यार आपको सेलिंग प्राइस कम करना पड़ेगा एक्ट्र दिमाग में चलाना बोल रहा हूँ उतने कई बीचेगा ठीक यहां 14 तो दर 6 करेंट मार्गेट प्राइस पर शेयर कितना है 200 क्या क्यों बता रहा है वो नंबर और शेयर से निकालने के लिए और पैसों का अरेंजमेंट ऐसी होगा पाच लाग तक दस पाच लाग से दस लाग तक पंधरा अब 10 लाग से ओपर 20 तो आयूस से यहां अग तो अब यार सबसे इंपोर्टेंट बात है एस्टिमेटेड इबीएटी की क्या हमें अलग से कुछ रिटन अन कैपिटल इंप्लॉइड वगेर की जिरूरत है क्या नहीं क्यांकि हम स्टार्ट कहां से कर रहें कर रहें कि अ कि अ जाए ना कि अ कर लो काम कर रहें कालकुलेशन आप एपीएस सीधा इपिएस करते हैं कैलकुलेशन आप एप एपिएस कितने आप्शन है मारे बस तीन हाँ लिख सकते हूं तो से पहले श्टार्ट कहां से कर रहें है यह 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 पैल्स की जगा यूनिट्स लिख दूं क्या यह कॉंट्रिविशन नहीं नहीं प्यार से करते हैं ज्यादा शॉट्कट नहीं ज्यादा शॉट्कट नहीं कर रहे हैं हम लोग हम प्यार से कर रहे हैं कुछ नहीं से बताओ कितना एक लाग पचास जार इंटू चालीस एक लाग पचास जार इन टू चालीस एक नहीं अ कितना अ माइनस क्या अगर होगे इसको काटो कर सकते कर सकते हैं कि वेरवेल कॉष्ट पर इंट कितना है यार सब्सक्रा इसको काटो सब पीछी क्यों देखने लगे इस बच्चिस लाग पचास जार जार इंट माइनस फिक्स कॉष्ट इसको बढ़ जाएगा बुला था अब जुआएगा उसका नाम क्या रहेगा इबी आईटी है इंट्रस्ट वर्किंग नोट बना दूगे तो अच्छा है अग्या इस तो यह वन कितने लग का डेट है फ़र्ष्ट में पांच लाक और पांच लाक इसमें तो यह रिख पांच लाक तक इस तो पांच लाक कितना परशन्ट और पांच लाक का बंदरा परशन्ट एक लाक अच्छे से और यह रड़ में डेट कितने का हैं अच्छ लाक का अच्छ लाक का अच्छ लाक का अच्छ लाक का क्योंध पीस परशन तो लाक पांच लाक का अच्छ लाक का अच्छ लाक अच्छ लाक का अच्छ लाक का इस एब बेटी कितना विस्वास करता मैय दो विस्वास करता हुए कि विस्वास करता है । अथ्या शायरीं परसंद। प्रक्सार्ट परसंगे विस्वर्ट। प्ना olacak था थाःक्स। 50 companions say 1,60,000 say 1,30,000 6,98,000 अने आप्रेटेक्स 10 लाक 10 लाक यह पीछे बैटके मज़े ले रहा है या फिर सिरुस नहीं है तो नहीं है ना पक्का अज़ें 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 इवाइड़ बाइ नंबर उप शियर्स पहले से एक लाक शियर्स है ना कि इतने रुपय में शियर इस्यू होगा पहले के नंबर उप शियर्स है एक लाख कि अभी कितना एक विटी एसमें मुझे बता हूँ पहले के नंबर उप शियर्स है एक लाक और अभी कितने शियर्स हैं कितने रुपया 15,00 और दिवाइड दो सो हां हां मार्के प्रीस तो बताओ कितने स्वियर्स ताग है 1 107 1075 टोबच अब यहां कितने के एक विड़ी है कितना रुप्या कि वारेड़ वैं दोस्तों कि यहां नमर उप्षियर्स कितना जाएगा कि एक लाग पाच हजार कि इसे नमबर पर कितने की फंड नहीं है च्छे लक कि एक लाग तीन हजार EPS 10.61 10.43 10.1 अल्टरनेटिव फ़र्स्ट लेख लोगे भाई अल्टरनेटिव फ़र्स्ट पर्स्ट कुशन नमबर उन हो गया है कि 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 कुछ नंबर फोर अभी किया है साइट कि कुछ नंबर फाइव भी हो गया है कुछ नंबर सिक्स होंवक कि कि कॉपी पेस्ट मत कर देना पतला का पिछला कोशन इसमें सेवन परशन डिवेंचर भी आ गया है ना वाला पुराना वाले इंट्रेस्ट भी माइनस करना पतला का सेम दिख रहा है और 40 रुपए 20 रुपए तो उड़ा दो कोशन यह भी देखोंगे कोशन में नाइन होंवक कर दो बार कर ले ना याद हो जाएगा कोई कोशन कट कर देना और दोनों में से एक तो कर लोगे ना कर दो कोशन मत्री होंवक पैसों की जिर्वत है दस लाक एक लाक शेयर इस्यू करो दसके एक और सुनों एक्जाम में भी आया था में 2019 में दस नंबर कोशन अब इतना ही अपिशेंट है या फिर और खूंवक लेना चाहोगी तो अच्छा कि तो कितने दो गुशन होगे सायत एक तो कटवा दिया होना भाई अच्छा तीन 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 कोशन है और कितना टाइम लगएगा आप भी जानते हो अच्छे से अच्छा के लिए अफिशेंट है कल तो इतने सबस्क्राइब अच्छा अच्छा अच्छा